नमस्कार दोस्तों, आज हमने व्रत स्पेशल में बनाया है बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता। दोस्तों, ऐसा नाश्ता अगर आपको भी बनाना है तो प्लीज़ मेरा पूरा वीडियो एंड तक देखिए। मैं रवि कला आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Bindas Swad में स्वागत करती हूँ। और चलिए बनाते हैं व्रत स्पेशल नाश्ता। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने सारी तैयारी पूरी कर ली है। तो हमने काट लिया है तीन हरी मिर्ची, ऐसे लंबा लंबा ही काटा है। तीन हमने आलू उबाल लिए थे, थोड़ा सा हरा धनिया ले लिया है और 50 ग्राम के करीब हमने ले ली है मूंगफली। तो सबसे पहले हम आलूओं को ही काट लेंगे। ये उबले हुए आलू हैं तो हम मोटा मोटा ही इन्हें काट लेंगे। तो हमने आलूओं को काट लिया है। दूसरी तरफ हमने गैस पे रख दी है कढ़ाई। कढ़ाई हमारा गर्म हो रहा है, मीडियम फ्लेम हमने रखा है। तो इसमें हम सबसे पहले मूंगफली को भून लेंगे। तो मूंगफली हमारी भुन गई है तो हम गैस को बंद कर देंगे और एक प्लेट में हम इसे फैला के ठंडा कर लेंगे। हमारी मूंगफली ठंडी हो गई है तो हम इसको दरदरा पीस लेंगे। बिल्कुल इस तरीके से हमें पीस लेना है। अब हमने फिर से वही कढ़ाई रख दी है। अब इसमें मैं एक चम्मच डाल रही हूँ देसी घी। हमारा घी गर्म हो गया है तो मैं एक चौथाई चम्मच डाल रही हूँ इसमें जीरा और हमने जो मिर्ची रखी थी लंबी लंबी काट करके उसे भी इसके अंदर हम डाल देंगे और इन्हें हम थोड़ा भून लेंगे। तो ये भुन गई हैं, तब हम आलू को भी इसके अंदर डाल देते हैं। आलूओं को भी हम अच्छे से भून लेंगे। अब हम इसमें स्वाद अनुसार व्रत वाला नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे आलू के अंदर। नमक डालने के बाद हम आधे मिनट के लिए इसे ढक करके पका लेंगे। आधे मिनट तक पकने के बाद हम इसे खोलेंगे और इसमें हम डाल देंगे मूंगफली जो हमने की भून के और उसे दरदरा पीस करके रखा था। साथ में मैं डाल रही हूँ हरा धनिया और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्योंकि हमारी सारी चीज़ें पकी हुई हैं, इसे ज़्यादा देर हमें पकाना नहीं है। बस सभी चीज़ों का फ्लेवर अच्छे से आने लगे उस हिसाब से हमें इन्हें भून लेना है। ये बहुत ही जल्दी और बहुत ही आसानी से बनके तैयार हो जाता है। तो इसे आप कभी भी व्रत में या फिर बिना व्रत के भी बना के खा सकते हैं नाश्ते के रूप में। चलाने के बाद मैंने फिर से आधे मिनट के लिए इसे ढक दिया है। आधे मिनट बाद जब आप कढ़ाई को खोल के देखेंगे तो हमारी सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से भुन गई हैं और सभी चीज़ों का फ्लेवर एक दूसरे में अच्छे से मिक्स हो गया है। तो हम फिर से इन्हें अच्छे से चला लेंगे और गैस को बंद कर देंगे और इसे गर्मा-गर्म ही खाने के लिए सर्व करेंगे। तो लीजिए दोस्तों, ये हमारी गर्मा-गर्म व्रत स्पेशल नाश्ता तैयार है बिल्कुल खाने के लिए। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अभी भी आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर से करिए, बेल बटन को दबाइए ताकि वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंचे। और ये पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।